हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से आरबीएल बैंक की, जो कि ऊपर के लेवल से फिर से फिसलता हुआ नजर आ रहा है। चार्ट आप देख रहे हैं, मंथली चार्ट हमने लगा रखा है यहाँ पर, और चार्ट के अंदर सबसे बड़ी बात आप क्या देखेंगे कि स्टॉक का जो चार्ट पैटर्न है वो इस टाइप से आपको दिखाई दे रहा है और ये काफ़ी नेगेटिव चार्ट पैटर्न इस टाइप के होते हैं। तो यहाँ पर देखिए टोटली स्टॉक जो आपको डाउन ट्रेंड के अंदर दिखाई देगा और इसके अंदर किसी भी टाइप का कोई भी इस टाइम पॉजिटिवनेस दिखाई नहीं दे रही। स्ट्रेंथ की बात करें तो 34 के आसपास की है, तो इसके अंदर 60 की स्ट्रेंथ हमें चाहिए कोई भी बड़े मूवमेंट के लिए, तो ये वो इसके अंदर से अभी बनती हुई नज़र नहीं आ रही है। पहली कैंडल देखेंगे तो इसका जो लो था टू सेवेंटी फोर रुपीज़ के आसपास का था, वहाँ से स्टॉक ने एक अच्छा मूव जरूर दिखाया था उस टाइम पर, बट इस बड़ी कैंडल के साथ एक ब्रेकडाउन भी दिया। जो हाई लगाया था इसने वो सात सौ सोलह रुपये के आसपास का लगाया था और अभी आप स्टॉक देख सकते हैं एक सौ छः रुपये के आसपास काम करता हुआ नज़र आ रहा है। तो काफ़ी ऊपर के लेवल से नीचे आ चुका है, तो इसको अभी आपको नहीं लेना है क्योंकि यहाँ पर भी हमें लगा था ये चीप हो चुका है, फिर अगेन यहाँ लगा चीप हो चुका है, यहाँ भी लगा था चीप हो चुका है, तो हो सकता है स्टॉक और भी ज़्यादा नीचे जाता हुआ नजर आए। आप देखेंगे कोविड टाइम पे इस स्टॉक ने जो लो लगाया था वो था एक सौ एक रुपये पचपन पैसे के आसपास का, यानी एक सौ एक रुपये के आसपास का। अभी जो इसने लो लगाया है वो है हंड्रेड पॉइंट एट जीरो। आप देख सकते हैं रिसेंट इसने जो लो लगाया है वो एक सौ एक रुपये के आसपास का ही है। तो आप देख सकते हैं कोविड टाइम से जो भी ऊपर के उछाल इसके बने थे वहाँ से तो टू सेवेंटी फोर रुपीज़ तक ऊपर गया था ये स्टॉक, वहाँ से फिर से नीचे आता हुआ नजर आया और सेम लेवल्स के आसपास काम कर रहा है जो एक सौ एक का वहाँ पर लो लगाया था। तो ये था कि सेम लेवल के ऊपर स्टॉक अभी काम कर रहा है और इस लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है <clears throat> एक सौ एक को अगर ब्रेक करता है तो 92 तक के लेवल दिखा सकता है। तो इसके अंदर थोड़ा सा अलर्ट रह के अब आपको काम करना होगा। पहला लेवल रहेगा एक सौ पाँच रुपये का, अगर उसको ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है एक सौ एक तक जा सकता है और एक सौ एक को ब्रेक करता है तो फिर एकदम से शार्प फॉल इसके अंदर एक्सपेक्टेड है कि ये स्टॉक जो है 92 तक भी जा सकता है। इस टाइप से देखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एक स्टॉक जो है ऊपर के लेवल से बिल्कुल इस टाइप से ट्रेंड में चलता हुआ नीचे आ रहा है, जो चैनल है। अब देखेंगे एक <clears throat> लो यहाँ पर लगा था, उसके बाद लो यहाँ लगता है, नेक्स्ट लो, उसके बाद के लो, देखिए लो नीचे होते चले जा रहे हैं और ये इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। और हाई भी देखिए, पहला हाई यहाँ था, उसके बाद के हाई यहाँ लगे, फिर हाई यहाँ लगता है और हाई यहाँ लगने के बाद अब नीचे का जो हाई है वो और भी कम होता जा रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इन लेवल्स के आसपास आके स्टॉक जो है थोड़ा सा थकता हुआ नजर आता है। तो एक सौ चौदह पंद्रह के आसपास, उसके बाद एक सौ अठारह के आसपास ही स्टॉक जो है जाता हुआ नजर आ रहा है। इससे ऊपर की चाल बनती हुई अभी नज़र नहीं आ रही है, बट नीचे के लेवल पे एक सौ पाँच का लेवल जरूर मेंटेन करके रखिए। अगर एक सौ पाँच को ब्रेक करता है और उसके नीचे की क्लोजिंग आनी स्टार्ट हो जाती है तो स्टॉक एक सौ एक और उसके बाद अगर एक सौ एक को भी ब्रेक कर देता है तो टू डिजिट में जाता हुआ नजर आएगा, जो कि लेवल बनते हैं नाइन्टी टू के आसपास। वीकली चार्ट पे भी देखिए थर्टी टू के आसपास की आर एस आई है, यानी सिक्सटी की हमें चाहिए, काफ़ी कम आर एस आई है, स्ट्रेंथ नहीं है इसके अंदर।
और जैसे मैंने आपको बताया इस टाइप का चार्ट पैटर्न इसका दिखाई दे रहा है ऊपर से लेकर नीचे तक का, इन दो लाइंस के बीच में स्टॉक सिमटा हुआ है इस टाइम पर। बट ऊपर देखिए एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इसका क्रिएट हो चुका है और नीचे के लेवल यहाँ पर स्टॉक जो है क्लियरली आपको दिखाई दे रहा है। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो स्टॉक इस लाइन के आसपास फिर से आता हुआ नजर आएगा, जो कि लेवल बनते हैं हंड्रेड से कम के। तो यहाँ पर स्टॉक जो है क्लियरली एक डाउन ट्रेंड में है, यहाँ से बाउंस बैक करता है तो काफ़ी अच्छा है, एक सौ पाँच से जाए इसको मेंटेन करके रखता है। अगर इसको ब्रेक करता है तो एक सौ एक और देन नाइन्टी टू के लेवल्स दिखा सकता है। तो बिल्कुल अलर्ट होकर इसके अंदर काम कीजिए। इन्वेस्टमेंट का कोई भी नज़रिया नहीं बनता क्योंकि स्टॉक टोटली डाउन ट्रेंड में है, यहाँ पर स्टॉक में स्ट्रेंथ भी नहीं है और टोटली डाउन ट्रेंड में है, तो बिल्कुल आप इसके अंदर से कुछ कमा नहीं पाएंगे। तो या तो स्ट्रेंथ इसके अंदर वापस आए, कुछ ट्रेंड चेंज होता हुआ नजर आए, तब इसके अंदर, अ, फ्रेश इन्वेस्टमेंट या फिर एवरेज करने का नज़रिया होगा। बट अभी सिर्फ ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसके अंदर ट्रेड कर सकते हैं, वो भी सिर्फ, अ, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के, विदाउट स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको काम नहीं करना है। थैंक यू, धन्यवाद।